आज आप लोगों का साथ बिल्कुल आसानी से बनने वाले चाय का साथ खाने वाले स्नैक्स जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगी, एक बार ज़रूर ट्राई करें।
हाय एवरीवन, जय जगन्नाथ। Mammis kitchen में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत। चलिए आज का रेसिपी शुरू करते हैं। आप लोगों को मेरा रेसिपी अच्छा लग रहा है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले बाजार जैसे टी टाइम स्नैक्स के लिए हमें यहाँ पर एक बाउल लेंगे जिसमें हम एक कप मैदा और साथ में दो पिंच नमक ऐड कर लेंगे। नमक से ये नमकीन बनता है और अच्छा लगता है। फिर देखिए यहाँ पर हमें जो कप में हमें मैदा ली थी वही कप में हमें वन फोर्थ कप हमें यहाँ पर ऑयल लेंगे और ऑयल डालकर हमें इसे अच्छा से माइन कर लेंगे। यहाँ पर देख पा रहे बिल्कुल आसान तरीके से इसे तैयार करेंगे और बिल्कुल कम टाइम में भी बनकर तैयार होता है। आप लोग इसे कोई भी बना सकते हैं। और यहाँ पर देखिए थोड़ी सी अच्छा फ्लेवर आए और थोड़ी सी पेट के लिए भी हमारा जो काला जीरा अच्छा होता है, आप लोग भी इसे डालें। इसमें क्या नमकीन का स्वाद बढ़ जाता है। यहाँ पर देखिए इसे हमें अच्छा से मिला लेंगे। फिर हमें थोड़ी थोड़ी पानी डालकर यहाँ पर इसे हमें बढ़िया सा डो तैयार करेंगे। देखिए बिल्कुल हमें इसी तरह डो तैयार कर लेंगे। ना इसे ज़्यादा कड़क डो तैयार करेंगे ना ज़्यादा सॉफ्ट, बिल्कुल इसी तरह हम तैयार कर लेंगे। और इसे हमें क्विकली तैयार करेंगे, इसे हम कोई रेस्ट वगैरह नहीं देंगे। देखिए यहाँ पर हमें इसे एक चॉपिंग बोर्ड लेंगे, आप चाहे तो बेलन से इसे बना सकते हैं। मैंने इसे और दो बार इसे गूंथ लूँगी। और यहाँ पर देखिए हमें यहाँ पर थोड़ी सी मैदा छिड़काएंगे और देखिए यहाँ पर हमें इसे रोटी जैसे इसे तैयार करेंगे और रोटी से थोड़ी सी मोटी से मोटा तैयार करेंगे। और इसे हमें जो स्नैक्स तैयार करेंगे बिल्कुल थोड़े से मोटा रोटी होना चाहिए। यहाँ पर इसी तरह हम थोड़ी सी इसे हमें बेल लेंगे। और देखिए आप लोगों का पास ऐसे कोई भी बटल का जो हमारा जो कवर रहता है ना, ढक क्या ढक्कन बोलते हैं ना, बस हमारा पास ये अमूल वाला जो बटर सॉरी बटल का ढक्कन था, इसे हम यूज़ करते हुए स्नैक्स तैयार करेंगे। देखिए इसी तरह हम एक लाइन में ऐसे ढक्कन से कट ऐसे पुश कर लेंगे, फिर इसे हमें खींच लेंगे तो बस जैसे हमारा काजू सेब में बिल्कुल ऐसे तैयार होंगे और आसानी से बन जाता है। यहाँ पर हमें सारे इसी तरह काट कर तैयार कर ली और इसे हम क्या करेंगे, सारे इसे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
देखिए बिल्कुल टाइम नहीं लगता है और ये बनकर तैयार होता है बिल्कुल बाज़ार जैसे। और हमें इसे तैयार करेंगे। आप लोग ऐसे बनाकर बच्चे लोग को टिफिन में भी भेज सकते हैं और अब बड़े लोग को चाय का साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल खस्ता बनता है और बिल्कुल बाज़ार जैसे बनता है। यहाँ पर देखिए हमें एक कढ़ाई में ऑयल लेकर अच्छा से गर्म कर लेंगे। जब ऑयल अच्छा से गर्म हो जाए फिर हमें इसे पहले एक बार चेक कर लेंगे। ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारा स्नैक्स जल जाएगी। फिर यहाँ पर हमें इसे निकाल लेंगे और एक एक करते हुए सारे हमें यहाँ पर स्नैक्स तल लेंगे। देखिए आप लोग जब भी डालें इसे थोड़ी सी मीडियम फ्लेम पे रखें, फिर जब भी इसे थोड़ी सी पाँच मिनट में ये तलता है फिर तब तक इसे हमें लो फ्लेम पे तलेंगे। यहाँ पर देखिए इसे डालने के बाद हमें गैस का फ्लेम लो कर लेंगे और पाँच मिनट करीब इसे हमें ऑयल से फ्राई करेंगे। और जब पाँच मिनट में हो जाए फिर देखिए इसे बबल्स आना बंद हो जाता है। फिर इसे गोल्डन फ्राई करने के बाद इसे हमें निकाल लेंगे। जब ऑयल में बबल आना बंद हो जाए, यहाँ पर देखिए सारे हमें इसी तरह तैयार कर लेंगे। बिल्कुल बाजार जैसे स्नैक्स बनकर तैयार हो चुके। यहाँ पर देख पा रहे कितने अच्छा लग रहा है। फिर वही प्रोसेस से हमें एक एक करते हुए सारे डाल लेंगे। आप चाहे तो क्वांटिटी में ज़्यादा बना सकते हैं और स्टोर करते हुए एक महीना तक इसे बनाकर चाय का साथ एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमें इसी तरह सारे फ्राई कर लेंगे और जब ये गर्म रहता है फिर देखिए यहाँ पर हमें जो पास्ता मैक्रोनी मसाला रहता है ना, इसे हम थोड़ी सी गर्मा, जब ये गर्मा गर्म रहता है उसे हम डाल लेंगे तो ये ऑब्जर्व कर लेता है। फिर इसे हमें अच्छा से डालने के बाद इसे मिला लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर ब्लैक पेपर पाउडर और ब्लैक साल्ट भी डालकर इसे मिला सकते हैं। अच्छा बाजार जैसे इसमें बढ़िया स्वाद आने के लिए यहाँ पर हमें इसे पास्ता मैक्रोनी मसाला डाल ली और यहाँ पर हमें इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए बिल्कुल खस्ता और क्रिस्पी आवाज़ तो आप सुन सकते कितने अच्छा से क्रंची बन चुकी। आप लोग भी ऐसे बनाएं और चाय का साथ इसे एंजॉय करें। देखिए आप बारिश का टाइम हो या कोई भी ठंडी का टाइम, आप इसे बनाकर एक महीने तक स्टोर करते हुए एंजॉय कर सकते हैं। बिल्कुल ख़राब नहीं होता है और खाने में इतने स्वादिष्ट लगता है। आप लोग एक बार बनाने के बाद बार बार बनाएंगे। देखिए एक पीसेस मैं आप लोगों को तोड़कर दिखाती हूँ।
बिल्कुल खस्ता और क्रिस्पी। आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। और बिल्कुल आसानी से हमारा देखिए ये बिल्कुल पाउडर बन जाता है। आप एक बार मुंह में डालो तो खुल जाता है और मज़ा आता है। इसे खाने का बाद एक बार खाए और चाय पिए, मज़ा आ जाएगी सच्चे में। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें। अच्छा लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे और एक इंटरेस्टिंग नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय जगन्नाथ।